हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 10 अगस्त 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे intergovernmental panel on climate change की रिपोर्ट के बारे में, और इन्होंने फोरकास्ट किया कि आने वाले में आने वाला फ्यूचर जो होगा सीवियर वेदर के साथ, यानी आने वाले टाइम में एक तरीके से सीवियर वेदर या एक्सट्रीम वेदर हमको देखने को मिल सकता है और इसका इम्पैक्ट जो है वो पूरी दुनिया पर देखने को मिलेगा। ओवरऑल ग्लोबल वार्मिंग को लेकर, एक्सट्रीम रेन से लेकर या उसके इम्पैक्ट को एनालिसिस किया गया है। देखिए आईपीसीसी की जो रिपोर्ट है ये सिक्स्थ पैनल की या सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट, इसके बारे में न केवल फ्रंट पेज पे एडिटोरियल और उसके बाद पेज नंबर एट पे और उसके बाद World Affairs, यानी चार पांच जगह पर ये टॉपिक को डिस्कस किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आईपीसीसी बेसिकली है क्या। देखिए intergovernmental panel on climate change is the United Nation body for assessing the science related to climate change. ये बेसिकली क्या करता है, यानी एक्सेस करता है क्लाइमेट चेंज रिलेटेड जो साइंस के अकॉर्डिंग या क्या उसकी प्रिडिक्शन हो सकती है, क्या फ्यूचर हो सकता है ग्लोबल वार्मिंग को लेकर, क्लाइमेट चेंज को लेकर। उसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर कई सारे पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं। जैसे ये मेंशन किया गया कि ग्लोबल वार्मिंग जो है ट्रिगर कर सकती है एक्सट्रीम रेन। इवन आपने रिसेंट में सुना होगा, पढ़ा होगा, महाराष्ट्र के अंदर, पुणे के अंदर जो एक्सेस रेन हुई या महाराष्ट्र में कई जगह पर एक्सेस रेन हुई या उम्मीद से ज़्यादा बारिश हुई, जिसकी वजह से वहाँ पर फ्लड देखने को मिली। इनके अलावा यहाँ पर कई सारे पॉइंट्स इन्होंने मेंशन किए हैं और इसमें यह भी मेंशन किया गया कि आने वाले टाइम में जो है कहीं ना कहीं इंक्रीज होगा, हीट वेव्स होगी, फ्लडिंग होगी और इरिवर्सिबल यानी ऐसे इम्पैक्ट होंगे क्लाइमेट चेंज के जिसको कहीं ना कहीं कम करना, उसको चेंज करना इतना आसान नहीं होगा। ये फोटोग्राफ अगर शो करता है तो ये आपको ये एक्सट्रीम इवेंट्स का या कैसे क्लाइमेट चेंज आने वाले टाइम में इम्पैक्ट करेगा पूरी दुनिया को, उसको लेकर एक वार्निंग की तरह है। इसके अलावा यहाँ पर ये भी बोला गया कि करंट में जो ग्लोबल वार्मिंग ट्रेंड्स है वो आने वाले टाइम में भारत के अंदर भी एनुअल मीन प्रिसिपिटेशन जो है भारत के अंदर एक तरीके से एक्सेस रेंज इंक्रीज कर सकता है और एक्सेस रेंज से आने वाले टाइम में जो साउथ इंडिया है वहाँ पर और ज़्यादा फ्लड की सिचुएशन हो सकती है, ये वार्न किया गया इस रिपोर्ट के अंदर। आईपीसीसी की ये सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट है जिसमें टाइटल दिया गया climate change 2021 the physical science basis, right. इसके अलावा यहाँ पर कई सारी चीज़ें मेंशन करेगी, जैसे सी लेवल राइज हो सकता है ग्लोबल वार्मिंग से। डेफिनेट सी बात है, अगर ग्लोबल वार्मिंग होगी जो एक तरीके से ग्लेशियर मेल्ट होगी और उसके बाद सी लेवल जो है इंक्रीज होना शुरू होगा। सी लेवल इंक्रीज होगा तो कोस्टल एरिया जो होता है वहाँ पर फ्लड की सिचुएशन जो है वो बनती है। भारत की कोस्टल बाउंड्री जो है 7500 फाइव हंड्रेड सेवनटीन है। हालांकि पचहत्तर सौ सोलह, पचहत्तर सौ एक तरीके से आप बोल सकते हैं सोलह पॉइंट छः के आसपास है, तो सत्रह इसको कंसिडर किया गया है, तो ये है। और भारत में जो पोर्ट सिटी जिसमें चेन्नई, कोची, कोलकाता, मुंबई, सूरत, विशाखापट्टनम, और इसमें से लगभग twenty eight point six six million लोग जो है एक्सपोज कर सकते हैं कोस्टल फ्लडिंग से। यानी जैसे जैसे अगर पचास सेंटीमीटर भी सी राइज होगा तो इसका इम्पैक्ट होगा कि यहाँ पर अट्ठाईस पॉइंट छः मिलियन लोग ऐसे होंगे जो कोस्टल फ्लडिंग का इम्पैक्ट कर, उनका, उनके ऊपर इम्पैक्ट होगा। इनके अलावा साउथ एशिया के अंदर मानसून प्रेसिपिटेशन जो है वो चेंज होगा या बारिश यहाँ पर लगातार इंक्रीज हो सकती है, एक्सेस रेन हो सकती है। इसके अलावा यहाँ पर यह भी मेंशन किया गया क्लाइमेट चेंज का जो मेन रीजन है वो ह्यूमन एक्टिविटीज़ है और हमें अपने प्लेनेट को टारगेट करना है कि एक तरीके से 1.5 डिग्री तक रोकना, कोशिश करना है कि दो डिग्री तो कम से कम रुके, लेकिन ऐसा नज़र नहीं आता। और ये लगता है कि आने वाले दो ही दो दशकों के अंदर यानी पंद्रह बीस साल में ही जो 1.5 डिग्री का जो सेल्सियस का टेम्परेचर है प्री इंडस्ट्रियल लेवल से इतना इंक्रीज हो रहा है। इवन दो डिग्री सेल्सियस बहुत दूर नज़र नहीं आता। और 2015 में पेरिस एग्रीमेंट के तहत हमने जो टारगेट सेट करे थे, हमने अपने गोल बनाए थे, वो ऐसा लगता है कि उसको कहीं ना कहीं कंप्लीट करना मुश्किल हो जाएगा। इसके लिए ज़रूरी क्या है, कंट्रीज़ को इमीडिएटली करना पड़ेगा, नेट जीरो एमिशन प्लान्स को लॉन्च करना पड़ेगा। और नेट जीरो एमिशन का मतलब है कि कोई भी ग्रीन हाउस गैस जो है वो एमिट नहीं की जानी चाहिए ट्वेंटी फिफ्टी के बाद, तभी इक्कीसवीं शताब्दी के अंत तक यानी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के एंड तक हम लोग हासिल कर सकते हैं इन टारगेट्स को। तो यहाँ पर जीरो एमिशन करना पड़ेगा ग्रीन हाउस गैसेज का, यही एक सोल्यूशन हो सकता है। आप लोगों के लिए पहला सवाल है, ग्रीन हाउस गैसेज के अंदर कौन-कौन सी मेजर गैसेज आती है वो आप नीचे मेंशन करेंगे, राइट, ये आपके लिए सवाल है। इसके अलावा इस पेज पे कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जैसे भारत इस बार यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी एक तरीके से या चेयरमैनशिप हमें एक मंथ की मिली है और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर फाइव पॉइंट आउटलाइन किए गए इंडिया के द्वारा इसमें डिबेट के अंदर, और इसके अंदर पहली बार भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने पार्टिसिपेशन किया। और इस, इस डिबेट के अंदर हमने देखा कि आ, जो अभी जो एक मंथ की प्रेसिडेंसी थी इसमें जो पहले टॉपिक पर डिस्कस किया गया वो था मैरीटाइम सिक्योरिटी, समुद्री आप सुरक्षा बोल सकते हैं। तो इसमें डिबेट का टाइटल था enhance maritime security a case for international cooperation. इसके अंदर कई सारे गवर्नमेंट्स के हेड ने भी पार्टिसिपेशन किया, जैसे रशियन प्रेसिडेंट ने या कीनिया के प्रेसिडेंट है या वियतनाम के प्रीमियर, इन सबने भी एक तरीके से इसमें पार्टिसिपेशन किया। इसके अंदर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने अडॉप्ट किया है एक, एक तरीके से प्रेसिडेंशियल इंडियन स्टेटमेंट, जिसके अंदर ये रीअफर्म किया गया कि United Nation Convention on the Law of the Sea इनको एस्टेब्लिशमेंट किया जाए और लीगल फ्रेमवर्क की तरह मैरीटाइम एक्टिविटीज़ के अंदर कंसिडरेशन किया जाए। देखिए United Nation Convention on the Law of Sea क्या है इसके बारे में भी पढ़ेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा था जब साउथ चाइना सी के कॉन्टेक्स्ट में ये स्टेटमेंट दी थी कि कोई भी आपको लीगल राइट नहीं होगा या आपका जो क्लेम है, टेरिटोरियल क्लेम जो साउथ चाइना सी पर चाइना करता है, ये सही नहीं है, लीगल नहीं है। इसके अलावा United Nation Convention of Laws of Sea basically क्या है, 1982 के अंदर अडॉप्ट किया गया था और साइन किया गया था, एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, राइट, जो कि फोर जेनेवा कन्वेंशन जो कि अप्रैल 1958 के अंदर हुए थे उनको कहीं ना कहीं ये रिप्लेस करता है, जिसमें territorial sea, contiguous zone, continental shelf और high seas fishing and conservation को लेकर ये बेसिकली काम करेगा। और इस कन्वेंशन के अंदर तीन नए इंस्टीट्यूशन क्रिएट किए गए थे, the tribe the International Tribunal for the Law of the Sea, the International Sea Bed Authority, the Commission on the Limits on of the Continental Shelf, ये कुछ इसमें मेंशन किए गए थे। ओवरऑल आप बोल सकते हैं कि जितने भी इस कन्वेंशन का जो मेन एम है कि लीगल फ्रेमवर्क होगा for marine and maritime activities और आईयूसीएन विद इट्स पार्टनर, ये जो इसके साथ मिलकर काम करेंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में हमने इस पर्टिकुलर पेज के अंदर मेंशन किया। इसके अलावा अगर आप लास्ट में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देखेंगे कि नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट जो है इस बार हमारे इंडिपेंडेंस डे की थीम होगी। इसके बाद एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन मिनिस्ट्री ऑफ DEFENCE की तरफ से क्लैरिफिकेशन दिया गया है कि पेगासस मेकर्स के साथ कोई ट्रांजैक्शन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से नहीं हुई है। हालांकि इससे पहले गवर्नमेंट की तरफ से कोई स्टेटमेंट इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में नहीं दी गई थी, लेकिन इस बार ये बोला गया है कि पेगासस के बारे में या इसकी जो कंपनी है इनके साथ टेक्नोलॉजीज़ को लेकर या कोई ट्रांजैक्शन इनके साथ नहीं हुई है। ये मिनिस्ट्री ऑफ DEFENCE की ऑफिशियल स्टेटमेंट है पार्लियामेंट के अंदर। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो फ्रंट पेज पे आपको देखने को मिलेगी। आईपीसीसी को लेकर कंटिन्यू रहेगा, बहुत सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे। एडिटोरियल पार्ट में चार एडिटोरियल आपको पेज नंबर छः पे और एक एडिटोरियल पेज नंबर सेवन पे जो कि आपके लिए होमवर्क की तरह होगा, उसका थीम मैं बता दूंगा किसके बारे में। तो चारों एडिटोरियल डिस्कस करेंगे लेफ्ट हैंड साइड। तो सबसे पहले हम कोड रेड नीचे वाले ये एडिटोरियल पढ़ेंगे क्योंकि आईपीसीसी की रिपोर्ट से ये तो थोड़ा कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो एडिटोरियल्स हैं पेंडिंग उनको डिस्कस करेंगे। Intergovernmental Panel on Climate Change की जो वार्निंग है क्लाइमेट चेंज को लेकर या क्लाइमेट पॉइंट्स को लेकर, ये कहीं ना कहीं small window opportunity that still अभी भी एक संभावनाएं हैं जिसके थ्रू हम लोग काम कर सकते हैं, ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल कर सकते हैं और एक तरीके से रोक सकते हैं। तो यहाँ पर आईपीसीसी ने जो रिपोर्ट है इसके अंदर एक स्ट्रॉन्गेस्ट वार्निंग दी है कि इसके इम्पैक्ट जो होंगे ग्लोबल वार्मिंग के, जो कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ एक मेजर रीजन माना जाता है, साइंटिफिक क्रीडेंस के बेसिस पर इन्होंने कई सारी एक्टिविटी जो लगातार इंक्रीज हो रही है, जैसे वाइल्ड फायर। वाइल्ड फायर के कॉन्टेक्स्ट में आप देखें अभी भी आप अगर दस अगस्त, दस अगस्त को बात कर रहे हैं तो ग्रीस और टर्की दो ऐसी कंट्री जो लगातार वाइल्ड फायर फेस कर रही है। ये पहली बार नहीं, इवन यूएसए का western part wild fire face कर रहा है। दूसरा अमेजन फॉरेस्ट फायर, कई सारी जगह पर फॉरेस्ट फायर आपको देखने को मिलेंगे। क्लाइमेट फ्लड के मामले में आप देखेंगे चाइना और जर्मनी में हैवी फ्लडिंग देखने को मिली। इवन इंडिया के अंदर एक्सेस रेन देखने को मिलती है। भारत के अंदर कई जगह पर क्लाउड बर्स्टिंग देखने को मिलती है। तो कई सारे इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेंगे। हीट वेव्स है, एक्सट्रीम रेनफॉल है, फ्लड विटनेस, ये इस टाइम पे कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इनका डायरेक्ट लिंक है क्लाइमेट चेंजिंग से लेकर। तो यहाँ पर जो रिपोर्ट है आईपीसीसी की वर्किंग ग्रुप की, जो कहीं ना कहीं टारगेट करता है कि हमें इमीडिएटली रोकना पड़ेगा कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को और दूसरी ग्रीन हाउस गैसेस को, और हमें फोकस करना पड़ेगा नेट जीरो एमिशन पर, ताकि पूरी दुनिया में को हम लोग कंट्रोल कर सके 1.5 डिग्री सेल्सियस, और अगर 1.5 नहीं कर पाए तो 2 डिग्री सेल्सियस तक हमें रोकना ही पड़ेगा। अदरवाइज इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज है, जो इसके इम्पैक्ट है, वो बहुत खतरनाक होंगे और ये ग्रेटर थ्रेट हो जाएगा ह्यूमैनिटी पर। हम अभी तक कोविड नाइन्टीन को मानते थे कि ग्रेटर थ्रेट है ह्यूमैनिटी पर, लेकिन उससे भी कहीं ज़्यादा ये थ्रेट करेगा एक तरीके से ह्यूमैनिटी को, जिसके इम्पैक्ट जो है इरिवर्सिबल होंगे, यानी उसको चेंज करना इतना आसान नहीं होने वाला है। इसी चीज़ में कई सारी रिपोर्ट्स के अंदर जो सिग्निफिकेंट है कि और बहुत सारे दुनिया भर के देश अभी भी ये रिपोर्ट के बाद भी कहीं ना कहीं वो मानते हैं कि एक तरीके से उन्होंने जो टार उनकी जो इकोनॉमी है कोल और फॉसिल फ्यूल से, वो उनके बारे में उनसे हटना नहीं चाहते। हालांकि किसी भी कंट्री के लिए, डेवलपिंग कंट्री खासकर, जैसे कोई गरीब देश है या अविकसित देश है या एक तरीके से विकासशील देश बोल सकते हैं, इतना आसान नहीं है कि फॉसिल फ्यूल से जो हम ट्रेडिशनल फ्यूल यूज़ करते हैं उससे एकदम से चेंज करके न्यू फ्यूल्स के तरफ जो शिफ्ट कर ले, तो it will take some time, तो ये कुछ समय लेगा। और इसीलिए और इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। ऐसा नहीं कि एक रातों रात हम लोग एक तरीके से इलेक्ट्रिकल व्हीकल में या दूसरे व्हीकल्स के अंदर चेंज हो जाएंगे। इनके अलावा इवन बहुत सारे जिन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो इस बारे में काम करेंगे, उन्होंने भी मल्टीलेटरल सिस्टम को इन्फ्लुएंस करने में वो सक्सेसफुल नहीं रहे। ग्लोबल वार्मिंग ने कई सारे चीज़ों को कहीं ना कहीं ये कंसर्न किया कि फ्रिक्वेंसी और इंटेंसिटी जो आने वाले टाइम में बढ़ेगी, हॉट एक्सट्रीम बढ़ेगी, मरीन हीट वेव्स बढ़ेगी और हैवी पार्टिसिपेशन होगा। इसका इम्पैक्ट एग्रीकल्चर और इकोलॉजिकल ड्राउट्स, यानी इन एरियाज़ के अंदर आपको सूखा देखने को मिलेगा, इंटेंस हो जाएंगे ट्रॉपिकल साइक्लोन। आपने देखा होगा 2020-21 के अंदर अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल, वहाँ पर इंटेंसिटी जो है वो लगातार इंक्रीज हो रही है। इवन अरेबियन सी में जहाँ पर अगर आप बे ऑफ बंग-, बे ऑफ बंगाल के कंपेयर करेंगे तो वहाँ पर भी साइक्लोन की इंटेंसिटी जो है बहुत तेज़ी से इंक्रीज हुई है। इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने जो प्री इंडस्ट्रियल लेवल से जो टेम्परेचर को हम लोग मापते हैं कि 1.5 डिग्री सेल्सियस तक कंट्रोल करें, तो ये आसान नहीं होने वाला और ऐसा लगता है कि बहुत जल्दी कहीं ना कहीं इंक्रीज़ हो जाएगा। इवन आर्कटिक सी से लेकर आइस से लेकर स्नो कवर और पर्माफ्रॉस्ट, ये भी कहीं ना कहीं उनमें कमी आ रही है, रिडक्शन हो रहा है। और इन सब के अलावा पेरिस एग्रीमेंट जो कि लगभग पाँच छः साल, पाँच छः साल हो गए हैं जिसको हमने कंक्लूड किया था, पाँच साल से ऊपर हो चुके हैं, उसके अंदर जो हमने टारगेट बनाए थे उसको लेकर कोई आम सहमति अभी भी नहीं है। कैसे एमिशन को कम करेंगे, कैसे लो कार्बन टेक्नोलॉजीज़ को जो ईजीली एक्सेस कर पाएंगे और कैसे हम लोग फंडिंग करेंगे मिटिगेशन और एडेप्टेशन को लेकर, ये कहीं ना कहीं कंसर्न है। और अगर आप इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे, हीट वेव्स, हैवी रेनफॉल, ये पॉसिबिलिटी के आने वाले टाइम में बढ़ेंगे और कोविड नाइन्टीन को तो कुछ हद तक कंट्रोल कर भी लेंगे, लेकिन इस तरह के क्लाइमेट एक्सट्रीमिटीज़ को कंट्रोल करना इतना आसान नहीं होगा। और दूसरा, यहाँ पर ग्लोबल वाटर अगर देखेंगे कि सी लेवल राइज होगा तो बहुत सारी ऐसी कंट्रीज है जो कि आइलैंड कंट्री है, उनके डूबने की तक भी एक तरीके से खतरा हो जाएगा। हमें इस तरह की एबिलिटीज़ को, इस तरह के एक्शन प्लान को ऑब्जर्व करना पड़ेगा जो कि कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व कर पाए या जितनी भी ग्रीन हाउस गैसेज उनको रिड्यूस कर पाए। इनके अलावा इसी साल कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी यानी United Nation framework on climate change की इंपॉर्टेंट मीटिंग होने वाली है, जिसको सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स बोल सकते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज बोल सकते हैं। ये एक मीटिंग होगी इस बार और नवंबर के अंदर, और यहाँ पर एक ही रास्ता है कि डेवलप्ड कंट्रीज़ को एमिशन को जो कट करना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी को ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, एमर्जिंग इकोनॉमीज़ को हैविली फंडिंग करनी पड़ेगी ताकि मिटिगेशन किया जा सके, एडेप्टेशन किया जा सके, और डेवलपिंग नेशन भी अपने आप को हेजिटेट न करें कमिट करने में कि उनको एमिशन जो है वो करने हैं। आप लोगों के लिए सेकंड सवाल है, इस बार जो मीटिंग होगी सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स जिसको बोलेंगे कॉन्फ्रेंस, या United Nation framework convention on climate change की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज ट्वेंटी सिक्स जो मीटिंग होने वाली है, ये कहाँ पर होगी और जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था वो कौन से नंबर की मीटिंग थी, ये आप नीचे मेंशन करेंगे। दो सवाल एक दूसरे से अटैच करते हुए। इसके बाद इससे ऊपर एक एडिटोरियल है, रोड अहेड फ्रॉम गोगरा करके। देखिए, भारत और चाइना के बीच में अगर आप बॉर्डर डिस्प्यूट को देखेंगे तो बाउंड्री पर बहुत जगह पर बॉर्डर डिस्प्यूट है, लेकिन अभी जो कंटिन्यू न्यूज़ में रहता है ये वाला पार्ट है ना, ईस्टर्न लद्दाख जिसको पार्ट बोलते हैं। 2020 में एक क्वेश्चन भी आया था ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से UPSC प्रीलिम्स में, तो सवाल भी हो सकते हैं और वैसे भी अंडरस्टैंडिंग के लिए इंपॉर्टेंट इंडिया चाइना के रिलेशन को लेकर, इंडिया चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर। देखिए, भारत और चाइना में ईस्टर्न लद्दाख में वेरियस प्लेसेस ऐसे हैं जिनके जिनके ऊपर कहीं ना कहीं डिस्प्यूट है, जिनके ऊपर कह सकते हैं कि दोनों कंट्रीज़ का एक कॉमन एग्रीमेंट नहीं है या कंसर्न है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में एक प्लेस है गोगरा, और जो अभी न्यूज़ में है, क्यों न्यूज़ में है कि दो भारत और चाइना के बीच में जो अलग-अलग एरियाज़ में जो डिस्प्यूट है, जो बॉर्डर डिस्प्यूट है, उसी कॉन्टेक्स्ट में गोगरा एक फ्रैक्शन है, गोगरा एक पॉइंट है जहां पर दोनों ने, चाहे इसमें इंडियन आर्मी हो या पीपल लिबरेशन आर्मी हो, दोनों ने डिसएंगेजमेंट का डिसीजन लिया है। और यहाँ पर ये मेंशन किया गया कि यहाँ पर जो डिसएंगेजमेंट हुआ है ये एक अच्छा स्टेप है, लेकिन अभी भी परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, खासकर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में इंडिया और जो चाइना, इसको अगर आप देखेंगे ये वाला एरिया, इसको बोलते हैं, ये जो लाइन है line of actual control consider करते हैं, और पाकिस्तान वाली जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल। ये कुछ इंपॉर्टेंट लाइन्स आपको ध्यान रखनी है। इसमें कई सारी चीज़ें बताई गई, जैसे 31 जुलाई को इंडिया एंड चाइना ने डिसाइड किया कि आ, वो एक तरीके से पीस और नॉर्मलिसी को और ज़्यादा रिस्टोर करेंगे और गोगरा यानी एलएसी पर एक प्लेस है वहाँ पर भी डिसएंगेजमेंट होगा। डिसएंगेजमेंट का मतलब क्या होता है बेसिकली, ये कोशिश करना, अगर आप इस वर्ड को ब्रेक कर लें, डिसएंगेजमेंट यानी एंगेजमेंट ना हो, एंगेजमेंट इन द सेंस कि पर्टिकुलर कोई फिजिकल एक दूसरे के सामने ना आए जिसमें फिजिकल वायलेंस होने की पॉसिबिलिटी रहे। जैसे पिछले साल जो है गालवान वैली में फिजिकल क्लैश देखने को मिला था दोनों फोर्सेस के बीच में, इसमें भारत के कई जवान शहीद हो गए थे, जिसमें और चाइना की तरफ से भी कैजुअलिटीज़ हुई थी, कितनी हुई थी कितनी नहीं हुई वो उन्होंने अभी भी क्लैरिफिकेशन नहीं दिया है, राइट। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि वो स्टेटस पहले जो अप्रैल 2020 में जो स्टेटस था उसको मेंटेन करना, उसको लेकर ये केवल एक स्टेप, आगे हमें बहुत सारी चीज़ें जो है करनी है। इसी कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं कि 12 राउंड्स के मिलिट्री टॉक्स के बाद भी एक जो डिसएंगेजमेंट है, जैसे गालवान वैली में एक तरीके से बफर जोन्स को डेवलप करना हो, 1967 के बाद पहली बार जून 2020 में गालवान वैली में इस तरह का क्लैश देखने को मिला। इनके अलावा पंगोंग लेक में जो एक तरीके से डिस्कशन हुआ, एक तरीके से पंगोंग शो लेक पर डिसएंगेजमेंट हुआ और आने वाले टाइम में जो है वो डिसएंगेजमेंट प्रोसेस कंटिन्यू होगा अलग अलग इश्यूज़ पर। पहले पंगोंग शो पर है ये पेट्रोलिंग पॉइंट या पी पी सेवनटीन जो वर्ड यूज़ करते हैं पेट्रोलिंग पॉइंट्स को बोलते हैं। तो आने वाले टाइम में जो है वो हॉट स्प्रिंग, डैम चौक, अलग अलग जो लोकेशन, अलग अलग जो फ्रैक्शन है जिन पर भारत और चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट, उन पर भी डिसएंगेजमेंट को लेकर बातचीत होगी। इनके अलावा अगर आप पूरे इश्यू को अंडरस्टैंड करेंगे तो ये बहुत ही सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस है पूरे कॉन्टेक्स्ट में। अगर आप देपसांग प्लेन के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर चाइनीज साइड जो है कहीं ना कहीं इंडियन पेट्रोल्स को ब्लॉक किए हुए हैं, तो इसीलिए कई सारे ऐसे प्लेसेस जिस पर थोड़ा समय लगेगा इसको एक्सेप्ट चीज़ों करने में। हालांकि अगर भारत जो है वो जो इस टाइम पे जो पेंगोंग जो अलग अलग डिस्प्यूट एरियाज़ पर जो चाइना क्लेम करता है उस एरिया को एक्सेप्ट कर लेता तो जो भारत के टेरिटोरियल क्लेम है उसको नुकसान पहुंचता है। इसलिए भारत अपनी बाउंड्री को या इस तरह की चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करेगा कि ये एरिया पर्टिकुलर आपका, ये एरिया पर्टिकुलर आपका। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में पीएलए ने जो लगातार आप इस बॉर्डर एरियाज़ में देखेंगे, पीएलए ने यानी पीपल लिबरेशन आर्मी ने, चाइना ने लगातार मॉडर्नाइजेशन किया है इस एरिया के अंदर।
जो एक तरीके से एक्सेस होती है या बॉर्डर मैनेजमेंट को लेकर या बॉर्डर हाई बॉर्डर पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को लेकर है वो उन्होंने काम किया है, तो थोड़ा सा बेटर पोजीशन के अंदर हो सकते हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा TECHNICAL डिटेल्स हमें भी नहीं पता कि इस पर्टिकुलर एरिया में कितनी इंफ्रास्ट्रक्चर है, लेकिन यहाँ पर चाइना ने डेफिनेटली इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्टअप किया, लॉजिस्टिक को सप्लाई करने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगला स्टेप जो है डी एस्केलेशन। डी एस्केलेशन का मतलब है कम्प्लीटली विड्रॉल कर दे फोर्सेस से या वहाँ से अब परमानेंट बेसिस के अंदर चले जाएं। डिसएंगेजमेंट में बेसिकली यही होता है कि जिस एरिया में डिसएंगेजमेंट होगा वहाँ से जो टेम्प्रेरी बेसिस है उनको उनसे वो फोर्सेस को परमानेंट बेसिस के अंदर भेजेंगे और यहाँ पर ताकि फिजिकल क्लैश होने की पॉसिबिलिटीज़ को रिड्यूस किया जा सके। 2017 से में जब डोकलाम क्राइसिस हुआ था उसके बाद से लेकर अब तक भारत और चाइना में कहीं ना कहीं बॉर्डर को रिलेटेड इशू जो है वो अभी भी प्रॉपरली सोल्व नहीं हुए हैं और उसको लेकर लगातार एक तरीके से कह सकते हैं कि दोनों के बीच में डिस्प्यूट है। हालांकि कई पॉइंट्स पर जो है वो बफर जोन एस्टेब्लिशमेंट किए जा सकते हैं। इनके अलावा हालांकि ये पूरा प्रोसीजर जो होगा इसमें मिलिट्री लेवल पर भी डिप्लोमेटिक लेवल पर भी बातचीत जो कंटिन्यू होगी ताकि दोनों के बीच में प्रोटोकॉल्स और कॉन्फिडेंस के थ्रू मेजर लिया जा सके। अब सवाल कई बार ये भी उठता है कि चाइना की तरफ से जो मल्टीपल ट्रांसग्रेशन देखने को मिलता है और बहुत सारे जो एफर्ट्स हैं जो लगता है कि इस पर्टिकुलर एरिया में जो भारत और चाइना के बीच में डिस्प्यूट है, बॉर्डर डिस्प्यूट, इसको रिस्टोर करना थोड़ा सा चैलेंजिंग लगता है। आने वाले टाइम में होप कि दोनों के बीच में इश्यूज़ को रिजॉल्व हो, क्योंकि दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है और पूरी दुनिया की नज़र इन भारत और चाइना के बॉर्डर रिलेशन पर या बॉर्डर डिस्प्यूट पर होगी, क्योंकि इम्पोर्टेंट है और एशियन जाइंट्स बोला जाता है, इनके रिलेशन का इम्पैक्ट जो पूरी दुनिया पर भी उसका असर करता है। इसके बाद बात करेंगे थर्ड एडिटोरियल के बारे में। Saudi Arabia Iran and the possibility of detente करके एक मेंशन किया गया। डिटेंटे या डिटेंट जो एक वर्ड यूज़ किया जाता है ये बेसिकली होता है शांति की ओर, कि क्या सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में पॉसिबिलिटी है शांति की ओर। हामिद अंसारी ने आर्टिकल लिखा है। अगर मैं इसको बात करूँ भारत के पर्सपेक्टिव में या UPSC के पर्सपेक्टिव में, तो कुछ पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, कुछ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताया गया वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि चाइना, सऊदी अरेबिया और ईरान के हिस्टोरिकल रिलेशन कैसे थे, उन सब चीज़ों को जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर भी मैं कुछ कुछ पॉइंट्स में बताऊंगा, आपको लगे कि आपको और ज़्यादा पढ़ना तो आप इस कंप्लीट एडिटोरियल को पढ़ सकते हैं। मैं मेन पॉइंट्स आपको इसमें बताऊंगा। सबसे पहले पर्शियन गल्फ के बारे में मेंशन किया गया। अगर आप पर्शियन गल्फ की ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट ये प्लेस है। और पर्शियन गल्फ के अलावा यहाँ पर आप देखेंगे पर्शियन गल्फ इंपॉर्टेंट कंसिडर करी जाती है क्रूड ऑयल के और एलएनजी के पर्सपेक्टिव से ग्लोबल मार्केट के अंदर। ये कितनी लंबी, कितनी चौड़ी है और कितनी इसकी डेप्थ है, वो सारी चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताया गया कि कैसे ये एक तरीके से ईरान और ये पूरा रीजन में कैसे रिलेशन जो है वो डेवलप हुए। अब इसमें जो मेन मेन पॉइंट है, जैसे ईरानियन रेवोल्यूशन 1978-79 के बाद, इसके बाद गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का बनना, ये प्रोसीजर में कुछ चीज़ें बताई गई है। और उसके बाद अगर आप इस पूरे एरिया के अंदर देखेंगे जो 1990 के अंदर या इराक और इजराइल ईरान के बीच में वॉर हो, इन सब चीज़ों के बाद कैसे रिलेशनशिप जो है वो कहीं ना कहीं या रीजन में joint comprehensive plan of action से लेकर क्या-क्या चीज़ें इस पूरे रीजन के अंदर देखने को मिली, वो सारी चीज़ों का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताया गया। अब बात करते हैं द की इश्यूज, ये वाला यहाँ से आर्टिकल मेन जो है वो शुरू होता है। रीजन में बहुत सारी जियोपॉलिटिकल टेंशन गल्फ रीजन के अंदर देखने को मिलती है, जिनमें कई सारे जैसे historically low oil prices, COVID nineteen, Gulf Cooperation Council जो है वो कहीं ना कहीं पहले बॉयकट कर रहा था कतर का, और इसके बाद बाद में इस डिसीजन को रिवर्स किया गया और रिलेशन को एस्टेब्लिशमेंट किया गया। यूएई और सऊदी अरेबिया के बीच में इश्यूज है ओवल ऑफिस इन वाशिंगटन को लेकर। इनके अलावा अब्राहम अकॉर्ड किया गया, इजराइल, यूएई और बहरीन के बीच में अब्राहम अकॉर्ड किया गया, यानी एक तरीके से डिप्लोमेटिक रिलेशन को एस्टेब्लिशमेंट किए गए। इसके अलावा अरब इजरायली कैलकुलस के बीच में सऊदी अरेबिया कहाँ अपने आप को पाता है, इन कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिलेगा कई सारी चीज़ें। इन सब के बीच में यूनाइटेड स्टेट्स ने डिसीजन लिया कि अफगानिस्तान से और इराक से अपने ट्रूप्स को विड्रॉ करेगा। इसके बाद आ, कुछ नेवल बेसिस के बारे में बातचीत चल रही है कि वो लगातार नेवल बेसिस जो है अपनी प्रेजेंस भले ही अपने जो है वो ट्रूप्स विड्रॉ करे, लेकिन यहाँ पर नेवल या एयर बेस आपको पर्टिकुलर देखने को मिलेंगे, चाहे बहरीन हो, कतर हो, यूएई हो, राइट। इनके अलावा पॉलिटिकल और फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी क्या होगी इस पूरे रीजन्स के अंदर, ये अपने आप में सवाल है। और इन सब के बीच में सऊदी अरेबिया के जो प्रिंस है, सऊदी क्राउन जिसको बोलते हैं, उनका रिमार्क कि ईरान और इजराइल, ईरान और सॉरी सऊदी अरेबिया के बीच में रिलेशन को जो है वो बूस्टअप करने पर काम करेंगे। सऊदी अरेबिया और ईरान के रिलेशन बहुत अच्छे अभी तक नहीं रहे हैं और उसके बाद हालांकि अभी डिसाइड किया गया कि दोनों के रिलेशन ठीक ठाक हो सकते हैं और आने वाले टाइम में इराक एक ऐसी कंट्री है जो ईरान और सऊदी अरेबिया को रिलेशन को री एस्टेब्लिशमेंट करने में मदद करेंगे, ठीक है। इसके बाद सिक्योरिटी इज़ द कंसर्न, इस पूरे रीजन के अंदर सिक्योरिटी एक मेन कंसर्न रहा है और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को लेकर वेस्टर्न एशिया अभी भी स्ट्रगल कर रहा है। इसी चीज़ को बोलते हैं पीस एंड स्टेबिलिटी को लेकर। स्ट्रेट ऑफ हार्मुज एक इंपॉर्टेंट प्लेस है, चाहे ट्रेड को लेकर हो, शिपिंग को लेकर हो, ऑयल को लेकर हो, एलएनजी को लेकर हो। और कई बार यहाँ पर न्यूज़ में आता है, जैसे अभी रिसेंट में न्यूज़ में था कि इसराइल ने ये बोला कि उनका एक जो शिप था उसको ड्रोन अटैक किया गया ईरान के द्वारा। उसके बाद यूएसए या जी सेवन कंट्रीज है या आप इसमें यूरोपियन यूनियन आप देखेंगे, ये कहीं ना कहीं वार्न किया कि आप इस तरह की चीज़ें मत करिए। और पूरे सिनेरियो में जब इजराइल ईरान के साथ एक न्यूक्लियर डील को लेकर बातचीत चल रही है कि क्या वो डील एग्रीमेंट जो पहले विड्रॉ करी थी डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे, उसके अंदर फिर से री एंटर करेंगे कि नहीं करेंगे, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। हालांकि भारत के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया, अगर ये होता सऊदी अरेबिया, ईरान और इंडिया, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आर्टिकल हमारे लिए। तो ये कुछ कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स आपके लिए हैं। आपके लिए थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन में आप मेंशन करेंगे पर्शियन गल्फ और उसकी नेबरिंग कंट्री को। इसके अलावा गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के अंदर टोटल कितनी कंट्री मेंबर हैं ये आप नीचे मेंशन करेंगे। इसके बाद मैं ये कहूँगा इस पेज का छः नंबर, पेज नंबर छः का मोस्ट इंपॉर्टेंट में से एक editorial the shaky foundation of the labour law reforms के बारे में आर्टिकल है कि लेबर लॉ रिफॉर्म्स के बारे में जो फाउंडेशन रखी गई वो एक तरीके से न्यू हिलती हुई डगमगाती हुई एक तरीके से न्यू है, इस तरीके से कंसिडर कर सकते हैं। लेबर लॉज को लेकर ये आर्टिकल है लेबर लॉज रिफॉर्म्स के बारे में। तो ये बोला गया है it could be a long wait before employers and workers enjoy that so called benefits extended by the labour force. यानी अभी इस चीज़ का वेट किया जा रहा है कि एम्प्लॉयर्स और वर्कर्स के बीच में जो एक तरीके से इन लेबर कोड्स के थ्रू बोला गया कि बेनिफिट्स होंगे, उसके बारे में ये आर्टिकल मेंशन करता है। National democratic alliance NDA government ने जो इनेक्ट करे थे या code on wages in August 2019 में, जिनमें इसके अलावा चार कोड्स जिसमें टोटल थे, जिनमें कोड ऑन वेजेस था, इसके अलावा industry relation, the occupational safety, health and working condition codes and code on social security in September 2020। इन्हीं कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे इस चार कोड्स के अंदर अभी भी बहुत सारी चीज़ें कवर नहीं की गई, इसको इनकम्प्लीटली बोला गया है इनके द्वारा, के आर श्याम सुंदर के द्वारा। इनकम्प्लीटली क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो रूल्स हैं उसके अंदर जो है सेंट्रल ट्रेड यूनियन को लेकर अभी भी रूल्स फ्रेम नहीं किए गए हैं, तो ये एक इस, इसकी वजह से ये इनको बोल रहे हैं इनकम्प्लीट। अब बात करते हैं रश एक्सरसाइज, यानी बहुत जल्दबाजी में या जब ये प्रोसेस हो रहा था पार्लियामेंट के अंदर कि इन कोड्स के अंदर वेरियस कोड्स को चार कोड्स के अंदर बदलेंगे, तो ये बहुत जल्दबाजी में किया हुआ डिसीजन था। इसके अलावा आप देखेंगे गवर्नमेंट ने एक सिंबॉलिक और पार्शियल कंसल्टेशन किया सेंट्रल ट्रेड यूनियन से, और इवन जब ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी इस चीज़ का विरोध कर रही थी उस चीज़ को कहीं ना कहीं कंसर्न किया, और इसके बाद बॉयकॉट करना और प्रोसीडिंग जो है कंटिन्यू हुई। गवर्नमेंट जो है कैरी आउट कर रही है रिफॉर्म्स को जब कोविड नाइन्टीन को लेकर जो है जिसमें आप देखेंगे जिसमें एम्प्लॉयर्स को और पोटेंशियल इन्वेस्टर को बहुत ज़्यादा उम्मीद थी, तो उसको इम्प्लीमेंटेशन नहीं किया गया। इसमें अनाउंस किया गया था कि एक अप्रैल 2021 को हम लोग इसको लागू करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे, लेकिन स्टेट ये बोल रहे कि हम लोग कंप्लीट इसके लिए रेडी नहीं है, हम अनप्रिपेयर रूल हमने नहीं बनाए। इसके बाद इसी कॉन्टेक्स्ट में लागू नहीं हो, उसके बाद में एक और नई डेट मेंशन करेगी कि एक अक्टूबर से लागू कर देंगे। तो ये कब होगा कब नहीं होगा ये अपने आप में सवाल है। पहली तो ये लॉन्ग पेंडिंग रिफॉर्म्स में कंसिडर किया जाता है और ये सिंबॉलिक लगता है more than a meaningful act, ये इनका ओपिनियन है। इसके बाद कोर्ट की कुछ डायरेक्टिव जिनके बारे में देखना ज़रूरी है।
एक अक्टूबर 2021 को इन्होंने टेंटेटिव डेट मेंशन कर दी कि हम इसमें इम्प्लीमेंटेशन करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को कुछ एक्ट्स को लागू करने को लेकर, जैसे one nation one nation card को किस स्कीम उसको इम्प्लीमेंट करिए, national database for unorganised worker. Unorganised worker का मतलब होता है जो इनफॉर्मल वर्कर होते हैं। इनफॉर्मल वर्कर का मतलब होता है जिसमें स्टेबल नहीं है कि आपका रोज़गार जो ज़रूरी नहीं कि आज है कल नहीं होगा, ठीक है। आप इनफॉर्मल वर्कर्स आप कंसिडर कर सकते हैं, जैसे एक दिहाड़ीदार मजदूर आप जिसको बोल सकते हैं कि डेली वेजेस पर वो काम करता है, लेकिन वो परमानेंट नहीं है ना, उसको हटाया जा सकता है काम के ख़त्म होने के बाद, राइट। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया 31 जुलाई 2021 तक सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि ये आप डेटाबेस तैयार करिए, और इसी चीज़ को लेकर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट काम भी कर रही है। इनके अलावा रफली जो एस्टिमेशन किया गया कि 400 मिलियन वर्कर्स हैं, ये कंजर्वेटिव फिगर है। इन सब के अलावा अगर आप पूरे कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे कि कोविड नाइन्टीन की वजह से चाहे 2020 हो या 2021 हो, माइग्रेंट वर्कर सफ़र किया। इसके अलावा नेशनल लॉकडाउन, लॉकडाउन का इम्पैक्ट जो है उनके ऊपर पड़ा। और ओवरऑल अगर आप देखेंगे इसी वजह से पूरे देश के अंदर कई सारी प्रॉब्लम्स भी आई, जैसे बेरोज़गारी दर का बहुत ज़्यादा इंक्रीज होना, नंबर ऑफ, अ, जो, अ, माइग्रेंट वर्कर है या, अ, वर्कर्स है इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर वो और ज़्यादा इंक्रीज हुए। तो government lines versus reality, government ये बोल रही है कि जो ये कोड है जैसे universal minimum wages and social security, ये एनेबल करेंगे इंडस्ट्रियल सेफ्टी को और प्रो-, अ, प्रोविजन जो social security to gig worker. Gig worker का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट पे या, अ, स्मॉल स्केल की जो जॉब होती है कि एक gig worker in the sense की सेम चीज़ इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर यूज़ किया जाता है, या आप इसको बोल सकते हैं कि ऐसा सेक्टर जिसमें परमानेंट नहीं, अनऑर्गेनाइज वर्कर्स भी आपको कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड है जो प्रोवाइड करता है कि ट्रेड यूनियन की रिकग्निशन होगी एम्प्लॉयर्स के द्वारा, लेबर राइट्स के बारे में बात करते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन क्या ये एक्चुअल में बेनिफिट करेगी, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। 3 अगस्त 2021 को यहाँ पर इन्होंने बोला कि मैंने कुछ वेबसाइट को एनालिसिस किया, उसके बाद ये पाया कि बहुत सारे स्टेट ने जैसे तमिलनाडु, केरला, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, हरियाणा, दिल्ली, इन्होंने कोई ड्राफ्ट इशू नहीं किया इन कोड्स को लेकर। कर्नाटका, गुजरात, झारखंड, इन्होंने रूल्स फ्रेम करे इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड को लेकर। 4 कोड्स, उसमें से केवल एक कोड पर इन्होंने किए। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, इन्होंने रूल्स फ्रेम करे हैं सारे कोडिज, अ, कोड्स पर। तो अलग-अलग स्टेट में वेरिएशन आपको देखने को मिलेंगे। इनके अलावा जब बेस ईयर था जो वेज इंडेक्स को लेकर वो चेंज किया गया 12 जुलाई, कुछ कुछ चीज़ें हुई है यहाँ पर, चेंजेस हुई इन कोड्स, कोड्स के अंदर। 1965 से 2019 कर दिया गया। गवर्नमेंट ऐसा लगता है क्लूलेस है कि कब इन इम्प्लीमेंट करने वाली मिनिमम वेजेस को लेकर।
और जब पूरे देश में सेफ्टी को लेकर एक कंसर्न है कि, अ, कई सारे ऐसे इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट हुए हैं कोविड नाइन्टीन पीरियड के दौरान, तो अभी भी जो इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट जो है वो कहीं ना कहीं मेजर कंसर्न है। और जो कोड है occupational safety health and working condition code, इसको इनेक्ट करने के बाद क्या सिचुएशन चेंज होगी, ये मेजर सवाल है। कोविड नाइन्टीन, अ, ने कहीं ना कहीं इनफॉर्मल सेक्टर को और ज़्यादा इंक्रीज़ किया है, अर्निंग को इन-, अ, जो है रिड्यूस किया है। और जो एक तरीके से आप देखेंगे मिनिमम वेज जब आप बेल, अ, देखते हैं वो वन सेवेंटी एट रुपीज़ के आसपास है। होलसेल प्राइस, प्राइस इंडेक्स में जो इन्फ्लेशन है, महंगाई है, वो लगातार बारह परसेंट के आसपास कई बार इस तरह के, अ, यहाँ पर इंक्रीज होती हुई नज़र आती है। तो चाहे होलसेल प्राइस इंडेक्स हो, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हो, यहाँ पर प्राइसेस या आप सिंपली बोल सकते हैं कि इन्फ्लेशन के बढ़ने के बाद इनकम कम है, उस कॉन्टेक्स्ट में सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरह के जो कोड्स है अनऑर्गेनाइज सेक्टर को लेकर, माइग्रेंट वर्कर्स को लेकर, अभी भी भारत में, भारत सरकार में जो लीगल विजिबिलिटी इनकी नज़र आती है वो कब इम्प्लीमेंट होगी कब नहीं होगी, ये एक मेजर सवाल आपके, अ, सरकार के सामने है। और कहीं ना कहीं क्वेश्चन भी है गवर्नमेंट से कि कब आप इम्प्लीमेंट करेंगे और जो टारगेट आपने सेट किए क्या आप उनको हासिल कर पाएंगे या नहीं, ये कुछ कंसर्न है। इसके बाद एक आर्टिकल जो आपको लाइक होमवर्क की तरह है वो होगा the circular economy for plastic. ये आर्टिकल आप पढ़ लेना एज ए स्टडी टाइप में, ठीक है, या होमवर्क टाइप में। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर एट। पेज नंबर एट पे मैंने बताया था कि आईपीसीसी को लेकर जो है वो चार पांच पेजेस पर मेंशन किया गया। तो इसमें एक मेंशन है कि intergovernmental panel on climate change की जो रिपोर्ट है, ये हिमालय का अगर पार्ट देखेंगे, हिंदू कुश हिमालय है, यहाँ पर स्नो कवर, अ, कहीं ना कहीं कम हो रहा है इस पूरे रीजन के अंदर, और इसी चीज़ के बारे में मेंशन किया गया है। सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट के अंदर ये मेंशन किया गया है कि इसकी वजह से स्नो कवर जो रिट्रीट कर रहा है हायर अल्टीट्यूड से और श्रिंक कर रहा है, यानी, अ, बर्फ़ बर्फ़ का अगर आप देखेंगे आइस मेल्ट जिसको बोलते हैं वो हो रहा है, ग्लेशियर मेल्ट कर रहे हैं, और इसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में फ्लड के रूप में, लैंडस्लाइड के रूप में, लेक आउटब्रस्ट के रूप में आने वाले टाइम में इस तरह के इम्पैक्ट जो है वो देखने को मिलेंगे। और इसको रोकने का एक ही तरीका कि भाई आपको ग्रीन हाउस गैसेज को जितना मैक्सिमाइज कर सकते हो उसको रोकना पड़ेगा, ताकि फ्लड्स, लैंडस्लाइड या इस तरह की जो एक्टिविटीज़ है इनको हम लोग जो है वो रोक सके, इनको कंट्रोल कर पाए। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे अगर आप देखें तो लोकसभा और पार्लियामेंट के बारे में या पार्लियामेंट के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पर कुछ बिल जो है वो पास किए गए। जैसे लोकसभा ने तीन बिल पास किए ट्वेंटी मिनट्स के अंदर, और इन तीन बिल्स में अगर आप देखेंगे जो मेजर बिल्स के बारे में हम बात करते हैं तो इसमें जो बिल थे वो थे, अ, the limited liability partnership amendment bill twenty twenty one, the insurance and credit guarantee corporation amendment bill twenty twenty one, the constitution scheduled tribes our amendment bill twenty twenty one. देखिए बिल्स के बारे में एक चीज़ मैं आपको बता दूं, सारे बिल्स इंपॉर्टेंट नहीं है UPSC के पर्सपेक्टिव से। कुछ ऐसे बिल्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड होते हैं, जैसे Insolvency and bankruptcy bill, electricity amendment bill जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था। तो इस तरह के बिल जो होंगे, बिल्स होते हैं जो इम्पोर्टेंट है, इनका, इनको लेकर, इनको एक्ट को लेकर सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं prelims as well as mains के अंदर, राइट। इन सब के अलावा अगर आप देखेंगे अदर बैकवर्ड क्लासेस को लेकर स्टेट गवर्नमेंट्स की पावर को रिस्टोर किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने मई 2021 में एक ऑर्डर, अ, रिलीज़ किया था कि सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड, अ, क्लासेस को लेकर या ओबीसी के कॉन्टेक्स्ट में स्टेट गवर्नमेंट को पावर नहीं होगी, ये केवल सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में स्टेट गवर्नमेंट को पावर देने के लिए एक अमेंडमेंट या इसको लेकर जो है वो बातचीत हो रही है और उसके अलावा इसमें कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर डिबेट जो है इस, ये बिल लेकर आया गया, इसी चीज़ को लेकर डिबेट भी हो रहा है। इनके अलावा अमेंडमेंट के अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट, अ, चीज़ें थी, जैसे मराठा रिजर्वेशन के बाद के बारे में जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है। इनके अलावा 102 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसमें आर्टिकल 338 भी इंसर्ट किया गया था और आर्टिकल 342 ए के अंदर, अ, दो क्लोज इंसर्ट किए गए थे और आर्टिकल 342, इन सबसे ये रिलेटेड एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे राइट हैंड साइड पेज पे, राइट हैंड साइड पेज पे नहीं, सॉरी, राइट हैंड साइड इसी के, तो पार्लियामेंट ने पास कर दिए हैं तीन मेजर बिल ट्राइब्यूनल्स को लेकर, रिफ-, ट्राइबल रिफॉर्म्स को लेकर, टैक्सेशन को लेकर और न्यू सेंट्रल यूनिवर्सिटी लद्दाख को लेकर ये बिल जो है वो पास कर दिए गए हैं। और ट्राइब्यूनल्स से ले-, रिलेटेड जो बिल है इसको लेकर हालांकि कुछ कंसर्न भी हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल ये पार्लियामेंट से दोनों हाउसेज से पास हो चुके हैं और अब ये पार्लियामेंट से जाएंगे प्रेसिडेंट साहब के पास साइन करने को लेकर, तो ये एक्ट बन जाएगा। पार्लियामेंट्री प्रोसीजर में आप देखेंगे जो, जो बिल पास होते हैं पार्लियामेंट से वो जब तक प्रेसिडेंट साहब के साइन नहीं होंगे वो एक्ट कंसिडर नहीं किया जाता। इसीलिए बोलते हैं कि पार्लियामेंट में लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट तीन चीज़ें जो है वो इंक्लूड की जाती है। तीन आप इसमें बोल सकते हैं कि पार्लियामेंट, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, सॉरी लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, इनको इंक्लूड करके ही कंप्लीट पार्लियामेंट बनती है। इसके बाद बात करेंगे 11,000 करोड़ रुपए का एक self sufficiency in edible oil production को लेकर एक प्लान गवर्नमेंट लॉन्च करने वाली है। सेंट्रल जो, अ, गवर्नमेंट स्पेंड करेगी 11,000 करोड़ रुपए ऑन न्यू मिशन जो कि इंश्योर करेगा सेल्फ सफिशिएंसी को लेकर। और इनके अलावा भारत की जो डिपेंडेंसी है कि अभी हम एडिबल ऑयल जो बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं उसको कम करने का काम करेगा। तो इसी चीज़ को लेकर ये मेंशन किया गया है कि आज जब भारत में, अ, आप देखेंगे कि आज अब भारत के अंदर मेजर एग्रीकल्चर एक्सपोर्टिंग कंट्री की तरह उस कॉन्टेक्स्ट में एडिबल ऑयल को हम लोग इंपोर्ट करें तो ये सही नहीं है। इस कॉन्टेक्स्ट में और ज़्यादा इंक्रीज़ किया जाएगा और भारत के अंदर प्रोडक्शन बढ़ाया जाएगा ताकि सेल्फ सफिशिएंसी हासिल कर सके। इसमें दो चीज़ें मेंशन की गई है, नॉर्थ ईस्टर्न इंडियन इंडिया के अंदर और अंडमान और निकोबार के अंदर प्राइम लोकेशन है जो कि ऑयल पाम कल्टीवेशन को इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अलग-अलग चाहे राज्यसभा के अंदर आंसर को लेकर हो कि भारत जो है एक तरीके से इंपोर्ट डिपेंडेंसी को कम कर सकता है और आने वाले टाइम में जो प्रोडक्शन है उसको इंक्रीज़ कर सकता है। इन सब के अलावा आप देखेंगे कि भारत के अंदर ऑयल सीड को लेकर जो प्रोडक्शन है ये जो 8.6% केवल राइज हुआ था 2020-21 के अंदर, लेकिन ऑयल सीड प्रोडक्शन की अगर आप ओवरऑल बात करेंगे 2014 के अंदर ये 27.5 मिलियन था और अब दो हज़ार चौदह पंद्रह, दो हज़ार बीस में ये 37.3 मिलियन है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चेंजेस आपको नज़र नहीं आएगा और अभी भी हम लोग इंपोर्ट पर बहुत ज़्यादा डिपेंड है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये जो मिशन है 11,000 करोड़ रुपए का, ये एडिबल ऑयल इकोसिस्टम इन्वेस्टमेंट होगा। इनके अलावा फार्मर्स को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाई जाएगी क्वालिटी सीड से लेकर टेक्नोलॉजी और कल्टीवेशन को प्रमोट करने को लेकर, ताकि ट्रेडिशनल ऑयल सीड क्रॉप जो है उनके साथ इसको एक्सपेंड किया जा सके और भारत की जो डिपेंडेंसी है इस कॉन्टेक्स्ट में इंपोर्ट करना उसको रिड्यूस किया जा सके। इसके बाद आईपीसीसी को लेकर वर्ल्ड, अ, में जितने भी लीडर्स उनके क्या स्टेटमेंट्स उसके बारे में मेंशन किया गया। पहली बात, climate report must be death knells for fossil fuels की क्लाइमेट चेंज ने जिस हिसाब से जो रिपोर्ट है इसको लेकर यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटेरेस, इन्होंने स्टेटमेंट दी ये डेथ नेल्स है कोल, ऑयल और गैस फील्ड के बारे में या जो फॉसिल फ्यूल्स है उसके बारे में। ब्लिंकन, जो एंटनी ब्लिंकन है यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, इन्होंने बोला कि can't delay ambitious climate action any longer. ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्होंने स्टेटमेंट दी और हमें रोकना ही पड़ेगा कि हमारे पास ऑप्शन नहीं है जिस हिसाब से ये रिपोर्ट मेंशन करी गई है। इनके अलावा पूरी दुनिया में जिस तरीके से यहाँ पर जैसे टेरिफाइंग एक वर्ड यूज़ किया गया या यहाँ पर ये बोला गया कि अनअवॉइडेबल है ये चीज़, अब इसको कंट्रोल करना ही हमारा एक इम्पोर्टेंट रोल होने वाला है। इनके अलावा यहाँ पर जैसे जॉन कैरी की स्टेटमेंट है, John Kerry, the climate crisis not only here, it is growing increasingly severe, यानी न केवल है बल्कि ये और ज़्यादा ख़राब हो रहा है। इसके बाद जैसे यूरोपियन यूनियन की तरफ से स्टेटमेंट है, it is not too late to, uh, step the tide and prevent runaway climate change. और बोरिस जॉनसन और, अ, आप देखेंगे कि फ्रेंच के, फ्रेंच प्रेसिडेंट जो है उनकी तरफ से बोला गया कि इमीडिएटली इस पर एक्शन होना चाहिए और जो कॉप 26 की मीटिंग है उसका एक इंपॉर्टेंट रोल होगा। मालदीव के फॉर्मर प्रेसिडेंट के, क्योंकि मालदीव वो कंट्री जैसे ही सी राइज इंक्रीज होगा तो वो कहीं ना कहीं डूबने का डर रहता है, तो इन कंट्रीज़ की तरफ से स्वाभाविकली एक नेचुरल थ्रेट है कि अगर यहाँ पर, अ, सी राइज इंक्रीज होता है तो वो कंट्री श्रिंक कर सकती, डूब सकती है। इसके अलावा यहाँ पर अलग-अलग पर्सनैलिटीज़ की स्टेटमेंट के बारे में मेंशन किया गया। इसके बाद इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशनशिप के कॉन्टेक्स्ट में बात की गई है कि ऑस्ट्रेलिया ने सिग्नल करा कि डेमोक्रेसीज को स्विंग करना चाहिए कि चाइना से इंडिया में रिलेशनशिप को लेकर, और इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में as a special representative of, uh, prime minister of Australia Tony Abbott, जो खुद भी फॉर्मर प्रेस-, uh, प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वो भारत के अंदर आए थे। उन्होंने कई सारे इश्यूज़ को लेकर डील किए, खासकर ट्रेड डील को लेकर उन्होंने डिस्कशन किया। इस कॉन्टेक्स्ट में ये भी बोला कि अभी चाइना से इंडिया के अंदर डेमोक्रेसीज को शिफ्ट करने की रिक्वायरमेंट है ट्रेड के कॉन्टेक्स्ट में। इनके अलावा अगर आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया और चाइना के रिलेशनशिप के मामले में, हालांकि उस टाइम पे इन्होंने होस्ट करी थी बायलैटरल फ्री ट्रेड डील, और इसके अलावा 2015 के अंदर इन्होंने शी जिनपिंग जो प्रेसिडेंट थे उस टाइम भी और अभी भी उनकी मीटिंग को भी होस्ट किया था। लेकिन ऑस्ट्रेलिया और चाइना के बीच में वेरियस इश्यूज है, जैसे चाइना की टेलीकॉम कंपनी हवा हुआई जो है उसको बैन कर दिया था मेजर टेलीकम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट से। इसके अलावा foreign interference in in Australian politics को लेकर दोनों के बीच में डिस्प्यूट है। Independent investigation of Covid nineteen को लेकर, ट्रेड डील को लेकर, ट्रेड्स को लेकर भी इश्यू, जैसे बहुत सारे आइटम जो है ऑस्ट्रेलिया के उन पर बैन लगा दिया था चाइना ने। इनके अलावा रिसेंटली ग्रेट बैरियर रीफ को लेकर भी दोनों कंट्रीज़ के बीच में डिस्कशन एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि रिलेशन जो है वो बिल्कुल अच्छे नहीं है दोनों कॉन्टेक्स्ट में। तो ये कुछ चीज़ें हैं। हालांकि ओवरऑल अगर आप देखेंगे कंसर्न के बावजूद भी ऑस्ट्रेलिया और चाइना जो है कई सारे प्लेटफॉर्म में एक तरीके से साथ हैं, जैसे रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप को लेकर। इसके बाद लास्ट में एक रिपोर्ट है नोमुरा की, और ये बोल रहे हैं कि इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो नियर लेवल है सी सीन प्री पेंडेमिक। इसके बाद ये भी बोला गया कि कुछ जो थर्ड वेव का एक डर है, डेफिनेटली ये कहीं ना कहीं कंसर्न है, इसी कॉन्टेक्स्ट में कुछ चीज़ें बताई गई है। तो ये एक इंडेक्स है Nomura India business resumption index करके ये मेंशन किया गया कि भारत में इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो फिर से ऐसे ही शुरू हो रही है जब प्री पेंडेमिक लेवल तक, लेकिन कितना सही है कितना नहीं इसके बारे में क्वेश्चन हो सकते हैं। तो इसमें इन्होंने यूज़ किया गूगल और एप्पल्स के डेटा को, demand and labour force participation को फरवरी 2020 के बेसिस पर। तो ये कुछ चीज़ें आप इसके अंदर मेंशन की गई। तो आज के The Hindu Newspaper में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।